अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, ईद मुबारक। Eid Ka Samaa आप सबके लिए लेकर आए हैं ढेरों खुशियाँ। तो चलिए आइए मिलकर ईद का समा बांधते हैं और मीठी मीठी बातें करते हैं। और चले आइए आपको मिलवाती चलो अपने खास मेहमानों से। आज हमें ज्वाइन किया है मारूफ शायर जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। जी मैं बात कर रही हूँ खलील रहमान कमर साहब की, जो कि मशहूर ड्रामा निगार है। उनके साथ हमें ज्वाइन किया है Orya Maqbool Jan ने, जो कि सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट है। और उनके साथ हमें ज्वाइन किया है चौधरी मोहम्मद अकरम साहब ने, जो कि पॉलिटिकल एनालिस्ट सोशल एक्टिविस्ट है। और तो और हमें ज्वाइन किया है सुरीले कवाल ने, जो कि बदुमली से जिनका ताल्लुक है, शाहान मुजफ्फर खान साहब। और तो और हमें ज्वाइन करेंगे ऑडियो कॉल पे आ, साहिल अदीम साहब भी।
बहुत बहुत शुक्रिया बुशरा, जैसा कि आपने ज़िक्र किया खलील खलील साहब, औरिया साहब, चौधरी साहब, आप सबको ईद मुबारक और आप तमाम की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। सुरीले साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और जितने भी लोग हमें देख रहे हैं आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। बिलखुसूस इस हवाले से भी कि आपने रमज़ान में भी आ, जो हमारी रमज़ान ट्रांसमिशन थी वो रमज़ान का समा से अब हम हैं Eid Ka Samaa में, तो यकीनी तौर पर जैसे रमज़ान का समा बहुत अच्छा गुजरा है, ईद का समा भी आपका बहुत अच्छा गुजरेगा। और आपकी ईद की खुशियों को दोबाला करने के लिए Pakistan की वो नुमायाँ और मारूफ शख्सियात जिनको आप टेलीविज़न पर देखते हैं, जिनका आप काम देखते हैं, जिनको आप अखबारात में पढ़ते हैं, जिनको आप मुख्तलिफ़ महाफिल में, मज़ाकरों में आप उनको सुनते हैं, आज यहाँ से Eid Ka Samaa से आप उनको देखेंगे, सुनेंगे और उनकी ईद जानेंगे। बुशरा की कैसे गुजरती है।
बिल्कुल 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 Eid Ka Samaa बांधा है हमारे ख़ास मेहमानों ने। और आपको कैसे बताएं कि हमारे साथ मारूफ शायर हैं, ड्रामा निगार हैं, कॉलम निगार हैं और तो और सोशल एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल एनालिस्ट और साथ सुरीले कवाल भी है। तो क्या ही कॉम्बिनेशन है आज की इस महफिल का।
कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा। खलील साहब, कैसी गुजरती है ईदें सर?
पिछले दो सालों से अच्छी नहीं गुजरी।
वो क्यों सर?
मैं ईद समझता हूँ इज्तिमाई खुशी को, और जब मेरे यहाँ गरीब आदमी इस मुआशी कत्लेआम में पिस रहा हो तो मैं अकेला कैसे ईद मनाऊंगा?
इज्तिमाई खुशी को।
मैं वो काइंड नहीं हूँ।
तो ये तो ज़्यादा तकलीफ़ वाली बात है।
ओ, मैं इतनी तकलीफ़ में से गुजर रहा हूँ कि आपकी सोच। ईद एक इज्तिमाई खुशी का नाम है, उसको सिर्फ सेलिब्रेट नहीं करते, उसको दूसरों की ज़िंदगी में कंट्रीब्यूट करते हैं।
हम्म।
And if you do not do that, you are not celebrating. अपनी खुशी तो सब मना लेते हैं।
इस इज्तिमाई खुशी की तरफ हम फिर कैसे वापस आएंगे? और आप को लगता है
दुआ कीजिए अल्लाह से, अल्लाह मेहरबानी करे और इस मुल्क के हाल पे और मेरे गरीब आदमी की ज़िंदगी जो है वो बदल जाए और हम उसको वो जगह दे सकें और ये एहसास कर सकें कि दुनिया में हर ज़ीरो जो आया है उसको जीने का बराबर का हक़ है। जब तक ये सोच और एहसास पैदा नहीं होगा, आप किसी तरह भी इस मुल्क में कोई बेहतरी नहीं कर सकते।
इस ख़ास सोच और एहसास को पैदा करने के लिए कुछ काम भी करना पड़ेगा।
वो जितनी मेरी मकदूर भर मेरी हिम्मत है, शायद उससे भी ज़्यादा मैं कर रहा हूँ। घबराइए मत, मैं खाली खाली लफ्ज़ों का सहारा लेने वाला आदमी नहीं हूँ।
और यह सब जैसे अभी खलीलुर रहमान क़मर साहब ने कहा कि ईद दो साल से अच्छी नहीं गुजर रही, और जो लिखते हैं, जो तहरीर से और तकरीर से जिनका ताल्लुक़ होता है, जो तख्लीक से जिनका ताल्लुक़ होता है, उनमें हसासियत भी ज़्यादा होती है। मुआशरे को ज़्यादा हसास अंदाज़ से परखते हैं, समझते हैं और फिर अपने ख़यालात का इज़हार करते हैं। ये तो बहुत तकलीफ़ की बात है कि ईद के मौका पर भी अगर इस एहसास में रहें कि मेरे गरीब।
देखिए, सेवेंटी फाइव साल पहले, बल्कि उससे भी पहले चले जाएँ, कम से कम नब्बे साल पहले अल्लामा इकबाल ने इस ईद के बारे में कहा था कि ईद आज़ाद शुकोह मुल्क, ईद महकूमा हजूम, एक हजूम है महकूमों की ईद जो होती है। उसमें उसने बड़ी लंबी नज़म लिखी। हमें इस बात का एहसास होना चाहिए था कि हमें आज़ादी मिल गई है, लेकिन शायद ऐसी सूरत हाल नहीं है। और ये बात उन्होंने जो बात की वाकई ठीक कही है कि इज्तिमाई खुशी है। इज्तिमाई खुशी इसलिए है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है
सल्लल्लाहु अलैहि
कि ईद शहर से बाहर खुले मैदान में मनाओ। औरतों से कहा है कि तुम ईद के अंदर दाखिल हो, तुम्हारे पास दुपट्टा नहीं है तो पड़ोसी से दुपट्टा मांग के जाओ। तुम अगर उन अयाम में हो जिनमें तुम इबादत नहीं कर सकती तब भी तुम जाओ, ताकि तुम बता सको कि तुम एक आज़ाद कौम की शहरी हो। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने पैगंबरों को बुनियादी तौर पर भेजा ही दो चीज़ों के लिए। एक, अपनी उस कौम को आज़ाद करने के लिए। हज़रत मूसा जो थे, जब आए हैं तो हज़रत मूसा के पास अल्लाह ने मोजज़े दिए। यद बैदा हाथ यूँ रखते थे, लहराने लगता था, लाठी पड़ी हुई थी, उस सांप बन जाता था। और कहा जाओ अब तुम फ़िरौन के पास जाओ। बड़ी मज़े से लोग रह रहे थे बनी इसराइल पर, ज़ाहिर बात है आराम से, और कुछ नहीं, थोड़ा छोटा बड़ा घर भी था, सब कुछ था, बाकी मजदूरी भी मिल जाती थी, बेशक आराम बनाने की मिलती थी। तो उन्होंने ये नहीं कहा जाओ अल्लाह को मानो, ये नहीं कहा मैं रसूल हूँ, इरसल माना बनी इसराइल, बनी इसराइल को आज़ाद करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईद कब फ़र्ज़ हुई है?
ओह यस,
जब आप मक्के की ग़ुलामी से बाहर निकले मदीना में। दूसरा, दूसरी चीज़ कि हमने अंबिया को नाज़िल किया लियकूम अन्नास बिल किस्त, कि इंसानों के दरमियान अदल कायम करें, यानी इन मुसलमानों के दरमियान नहीं, इंसानों के दरमियान अदल कायम करें।
इंसानों के दरमियान।
ये दोनों चीज़ें जिस माशरे में मफकूद हो जाएं वहाँ ईद बेमानी होकर रह जाती। दो बहुत बुनियादी चीज़ें हैं, अंबिया की ड्यूटीज़ हैं दोनों।
तो ये तो फिर स्पिरिट जो खलील साहब ने कहा, स्पिरिट तो वही है जो उन्होंने बयान।
उनका उनका दुख बिल्कुल ठीक है, सेंसिटिव आदमी है, सेंसिटिव आदमी का दुख बड़ा डीप होता है।
हम्म
मैं आपको एक बताऊं, कपड़े पहन के प्रोग्राम में नहीं मैं आपके साथ कर लूँ, बाकी चीज़ें कर लूँ, ये बिल्कुल और चीज़ है। आपको पता है कि आपके मुल्क से एक ज़माने में मज़दूर हिजरत किया करते थे, एक ज़माने में बेचारा किसान खेतों को छोड़ के जाया करता था। आपकी पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि आपके मुल्क से पढ़ा लिखे बंदे ने हिजरत की है,
ओह यस,
पैसे वाले नहीं, पढ़े लिखे बंदे ने हिजरत की है। ये यहाँ पर उसका दफ्तर है, एक क्या नाम है इसका जो है, जो डॉक्यूमेंट टेस्ट करता है फॉरेन ऑफिस का, नहीं फॉरेन ऑफिस का जो डिप्टी चीफ ऑफ प्रोटोकॉल कहते हैं।
इमिग्रेशन।
हम्म
सौ बंदे, मैं उस दिन उसके पास गया, एक काम, सौ कहता है, सौ की हमारी एवरेज थी, पंद्रह सौ की एवरेज हो गई डेली,
सौ से पंद्रह सौ की होगी।
अच्छा,
पंद्रह गुना ज़्यादा। डॉक्यूमेंट अटेस्ट तो वही कराने आएगा ना जो पढ़ा लिखा है, जो पढ़ा लिखा है,
जो बाहर जा रहा है, पढ़ा लिखा है, पढ़ा लिखा है,
जिसके पास यूनिवर्सिटी की डिग्री है।
बिल्कुल सही बात,
सब इसका मतलब ये है कि परिंदे जब किसी जगह से कूच करने लग जाएं
डिग्रीज हैं।
वाह वाह वाह,
किसी बस्ती से,
हाँ
सलामत रहिए।
हाँ
समझो वहां पर।
बस्ती उजड़ गई है, सीधा बोलिए, मैं बोलता हूँ आपका भी
चौधरी साहब, ये
हाँ जी,
जुमला।
जी
जी हाँ।
परिंदे जब कूच करने लग जाएं तो समझो बस्ती उजड़ गई है या उजड़ने वाली है।
चौधरी साहब, ईद का मौका है और यकीनी तौर पर ये भी एक नहायत अहम पहलू है जिस पर अभी खलील साहब ने शुरू किया, फिर औरिया साहब ने बात को आगे बढ़ाया। तो ये तो खुशी के मौके पर एक अपने आप को झंझोड़ने वाला भी सामान है।
एक तो मेरे साथ ज़्यादती आप लोगों ने ये की कि इनके साथ बिठा दिया मुझे, ठीक है। तो मुआशरे को अपनी सोच से बदलने वाले लोगों के साथ बैठ के मुआशरे की सोच की अक्कासी जब आपकी आंखों के सामने हो रही हो तो आप हकाइक को कैसे छुपा सकें। तो खलील-उर-रहमान क़मर ने कूज़े में दरिया को बंद किया, सिर्फ थोड़ी सी तरमीम कि ये दो साल मैंने तो उन्नीस सौ पचासी से जिन लोगों के हवाले ये मुल्क है जो आज भी उन्हीं के हवाले है, तो मेरे नज़दीक तो हम उन्नीस सौ पचासी से तबाही और बर्बादी का सफ़र जिस रफ्तार से तय कर रहे हैं, अब तो हम अंजाम के पास बैठे हैं। अंजाम हो चुका शायद, आप यकीन माने सिर्फ यकीन नहीं आ रहा, आंखें देख रही हैं, दिल मान नहीं रहा है, दिमाग दिल का साथ नहीं दे रहा है। ये आप थोड़ा सा बाहर निकलें और सिर्फ लोगों से एक चीज़ पूछें कि वो ईद का इंतज़ार क्यों कर रहे थे। सच ये है, ईद का इंतज़ार लोग सिर्फ दो वजूहात से कर रहे थे कि या तो उन्हें बोनस मिलेगा या एक महीने की सैलरी शायद जल्दी मिल जाएगी और शायद उनके चंद घंटे चंद दिन अपने ख़ानदान के अफराद के साथ गुजर जाएंगे।
हम्म ओह
इसके अलावा तो मेरा ख्याल है कि अब लोगों को अपने घर के लोगों की शक्लें याद नहीं रही।
एक बात मैं ऐड कर देता हूँ माजरत
सही बात।
जी खलील साहब।
एक इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि रमज़ान ख़त्म होंगे तो कीमतें कम हो जाएंगी।
दुरुस्त बात है, ये तो हमारी बेहिसी की वो हालत है।
ये भी बात है, दुरुस्त बात
यानी इस पे तो मैंने क्योंकि ख़ुद इस फील्ड में काम किया हुआ है और बड़ी बदकिस्मती से हम मुसलमान कीमतों के साथ जो हशर यकम रमज़ान से तीस रमज़ान तक करते हैं, वो मेरा ख्याल है कि हमारे लिए शर्मिंदगी और हमारी जो पसमानदगी है उसकी वजह बयान करने के लिए काफ़ी है। लेकिन अफसोस ये है कि हम हर साल वहीं से आगाज़ करते हैं और जो परसेंटेज हमने पूरे साल में कम की होती है उसको बढ़ा के मल्टीप्लाई करके कौम से वसूल कर रहे होते हैं, लेकिन कभी सोच नहीं आई। और वजह यह है कि बदकिस्मती से कौम की तरबियत ही नहीं हुई, तो इसलिए किसी से शिकवा करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हम सब उतने ही ज़िम्मेदार हैं
हम्म।
है।
जितने बाकी हैं, क्योंकि हम भी उन्नीस सौ पचासी से इसी खामोशी के साथ सबके साथ चल रहे हैं और सिर्फ अपनी हालत बदलने पर गौर करते हैं कि मेरा आज
सबके सब
हम्म।
का दिन कैसा गुजर जाएगा।
हम्म।
ये इन्होंने ब्रेन ड्रेन की बात की, मैं उसको थोड़ा सा सिर्फ
हाँ।
ये तो नहीं कह सकता, लेकिन Pakistan में जिन लोगों के पास दस मिलियन है ना,
हम्म।
हम्म,
वो दस मिलियन दे के स्किल वीज़ा लेके दुनिया में जाके वो मजदूरियां करते हैं जिनका वो Pakistan में तसव्वुर नहीं कर सकते,
सही कह रहे थे, हाँ
तसव्वुर नहीं।
ठीक है,
और वो वो दस मिलियन Pakistan में लगा के अपना काम करने के लिए तैयार नहीं है।
हम्म।
उन्हें यकीन नहीं रह गया कि ये दस मिलियन लगा के हम कोई काम कर सकेंगे, कोई कामयाबी हो सकेगी, इसका रिटर्न आ सकेगा। वो उस पर उस बात को अहमियत देते हैं कि ये दस मिलियन खर्च करें, स्किल वीज़ा लें और वहाँ जाके बेशक स्वीपर की नौकरी करें, बेशक ड्रिल मशीन के ऊपर खड़े हो जाएं या कोई और काम करें।
हाँ।
तो यानी ये बेयकीनी की कैफियत जो है इस सोसाइटी को बुरी तरह निगल रही है।
हम्म।
लेकिन अफसोस ये है कि हम सिर्फ यहाँ बैठ के ये गुफ्तगू करेंगे और बाहर जाके लोगों के लिए इसमें कोई पैगाम इसलिए नहीं है कि जिन्होंने ये तब्दीली लेके आनी है वहाँ पे इसका कोई ख्याल नहीं है और ना उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, ना सोच रहे हैं, ना आगाज़ किया है। मेरी वालदा कहती थी कि जब घर के भाग जो है ना दरवाज़े से नज़र आ जाते हैं तो आप यकीन माने कि इस मुल्क की हालत जो है ना हर शख्स के चेहरे से पढ़ी जाती है। हर शख्स का चेहरा पढ़ने के बाद उसके हालात का अंदाज़ा हो जाता है।
चेहरा पड़ा जाता है, बिल्कुल।
Pakistan में एक डेढ़ या दो परसेंट लोग रह गए हैं जिनके पास ये सोचने का वक्त नहीं है कि कल महंगाई हो जाएगी क्या होगा, कारोबार नहीं चलेगा क्या होगा।
हम्म।
बाकी अठानवे फ़ीसद तो उसी के साथ है जो डे टू डे बेचारों ने ज़िंदा रहने के लिए क्या करना है, वो घर उसी स्ट्रेस में जाते हैं। मैं अपने ड्राइवर को जब वो मेरे सामने किसी मोटरसाइकिल वाले के साथ या साइकिल वाले के साथ थोड़ी सी कोशिश करता है, हारन
उलझता है।
हम्म,
हाँ।
मारता है, तो मैं उसे हमेशा रोकता हूँ। मैंने कहा तुम्हें अंदाज़ा है कि वो किस स्ट्रेस में जा रहा है, वो घर में किस हालत से
अल्लाह अल्लाह
सही बात है, बिल्कुल सही बात।
निकल के आया है और कहाँ किस हालत में जा रहा है, तुम उसे हारन क्यों मार रहे हो? बेहतर नहीं है कि तुम रुक जाओ वो कोई ना कोई और मजीद गलती करेगा।
अल्लाह
पैनिक पैनिक कर जाता है बंदा।
हाँ,
अल्लाह अल्लाह
बिल्कुल सही बात।
तो हम तो इस हालत का शिकार हैं। बेहंगम जो ट्रैफिक होती है वो आपको इसलिए नजर आती है,
आह
एग्जैक्टली,
लोग ज़हनी यकसुई का शिकार नहीं है, वो उससे बेसकूनी का शिकार है।
यकसुई का शिकार
ये बड़ी अच्छी बात की आप।
बहुत अच्छी बात, बहुत।
हमें ज्वाइन कर चुके।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।